हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे Class 3 की worksheet number 52 A, जो कि 23 अगस्त 2021 की वर्कशीट है और आज का विषय है Hindi. यहाँ पे आप अपना नाम लिखेंगे और यहाँ पे आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे। तो चलिए हम अपनी वर्कशीट को शुरू करते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। बच्चों, नीचे दिए गए बॉक्स में नेहा और उसकी मम्मी की बातचीत दी गई है। वे दोनों अपने अपने सपने के बारे में बातें कर रही हैं। आइए उनकी बातचीत को ध्यानपूर्वक बोलकर पढ़ते हैं और प्रश्नों के उत्तर लिखते हैं। तो यहाँ पे देखो, नेहा और उसकी मम्मी की कुछ बातचीत दे रखी है, हमें इन्हें पढ़ना है और उसके बाद कुछ प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। नेहा बोलती है अपनी मम्मी से, मम्मी आप अध्यापिका क्यों बनी, यानी कि आप टीचर क्यों बनी। तो मम्मी बोलती है कि बेटा, अध्यापिका बनकर बच्चों को पढ़ाना मेरा सपना था, इसलिए मैं अध्यापिका बनी। तो मम्मी ने बताया कि टीचर बनना मेरा सपना था, मैं हमेशा से चाहती थी कि मैं टीचर बनूं और इसलिए मैं टीचर बन गई। तो नेहा बोलती है, मम्मी सपना क्या होता है, जो हम नींद में देखते हैं या वही? तो मम्मी बोलती हैं कि हाँ बेटा, वह भी सपना होता है, परंतु अभी हम उस सपने की बात कर रहे हैं जो हम जागते हुए देखते हैं और अपने मन में ठान लेते हैं कि बड़े होकर हमें क्या बनना है। तो नेहा हैरान हो जाती है कि कौन सा सपना, जो हम नींद में देखते हैं क्या वो सपना, क्या उसमें मम्मी ने देखा था कि मैं टीचर बनूंगी? तो मम्मी बोलती हैं कि बेटा, जो आप सोते हुए देखते हो वो भी सपना ही होता है, पर यहाँ मैं उस सपने की बात नहीं कर रही हूँ, मैं उस सपने की बात कर रही हूँ जो हम जागते हुए देखते हैं, यानी कि हम मन में ठान लेते हैं कि हमें बड़े होकर ये चीज़ बननी है और हम वही बनने की पूरी कोशिश करते हैं। तो नेहा बोलती है, अच्छा, मतलब खुली आंखों से देखा गया सपना। मम्मी मेरा सपना है कि मैं बड़ी होकर आपकी तरह अध्यापिका बनूं। तो नेहा समझ जाती है कि यहाँ पे किस सपने की बात हो रही है और वो भी बोलती है कि बड़ी होकर मैं भी एक टीचर बनना चाहती हूँ। तो यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न दे रखा है, बच्चों आपका सपना क्या है, आप बड़े होकर क्या बनना चाहेंगे और क्यों। तो आप जो भी बनना चाहेंगे आप उसका उत्तर यहाँ पे लिख दीजिए। जैसे कोई डॉक्टर बनना चाहेगा, कोई अध्यापक बनना चाहेगा या अध्यापिका बनना चाहेगा, कोई इंजीनियर बनना चाहेगा। तो आप जो भी बनना चाहते हैं वो सारे आप वो नाम आप यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है।
तो पहला प्रश्न तो हो जाएगा कि आपको लिखना है कि क्या बनना है और क्यों ये चीज़ बनना चाहते हो, ठीक है। और दूसरा प्रश्न है कि बच्चों अपने परिवार के सदस्यों से पूछ कर लिखिए कि बचपन में उनका सपना क्या था। नीचे दी गई खाली जगह में किन्हीं दो सदस्यों के बारे में लिखिए। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं कि अपनी मम्मी से और पापा से पूछेंगे कि वो बचपन में क्या बनना चाहते थे और जो भी वो बनना चाहते थे वो यहाँ पे और यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। अब हम देखते हैं अगला प्रश्न जो कि है आओ बातचीत करें। प्यारे बच्चों, साथ दिए गए चित्र को ध्यान से देखिए। आपको क्या लगता है कि चित्र में दिख रहे बंदर और भालू में आपस में क्या बातें कर रहे होंगे? अनुमान लगाकर उनके संवाद यानी बातचीत को ज़ोर ज़ोर से बोलिए और अपनी कॉपी में लिखिए। तो आपको इस चित्र को देखना है ध्यान से और आपको ये बताना है कि इस चित्र में ये जो बंदर और भालू हैं वो आपस में क्या बातें कर रहे होंगे। अंदाज़ा लगाना है और उसको अपनी कॉपी में लिख देना है। तो देखो, मुझे ये लगता है कि भालू बोलता है, भालू बंदर से बोलता है, क्या तुम यह फल खाना पसंद करोगे? भालू बंदर से पूछता है कि क्या तुम यह फल खाना पसंद करोगे? तो बंदर बोलता है, हाँ बिल्कुल। बंदर बोलता है, हाँ बिल्कुल, यह फल तो बहुत ही स्वादिष्ट, ये फल तो बहुत ही स्वादिष्ट लग रहा है। तो भालू यहाँ पे बंदर से पूछता है कि क्या तुम इस फल को खाना पसंद करोगे? तो बंदर बोलता है कि हाँ बिल्कुल, यह फल तो बहुत ही स्वादिष्ट लग रहा है। तो इस तरीके से क्योंकि बंदर को ये फल स्वादिष्ट लग रहा है तो शायद वो ये फल खा लेगा। अब आगे देखते हैं। आगे आपके पेरेंट्स के लिए यहाँ पे सुझाव है कि बच्चों से बातचीत कर उन्हें बताइए कि सपना देखना बहुत ज़रूरी है। इससे हमें अपने जीवन का लक्ष्य मिलता है और इस लक्ष्य की पूर्ति के लिए हमें निरंतर प्रयास करते रहना चाहिए। तो आप ज़रूर बच्चों को बताइए कि खुली आंखों से देखा हुआ सपना हमारे लिए कितना ज़रूरी होता है और उसको पाने के लिए हमें किस तरीके से मेहनत हमेशा करती रहनी चाहिए। तो I hope ये वर्कशीट आपको अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। Thank you.